putrada Ekadashi 2024 date, सावन की पुत्रा एकादशी दान करने से मिलेगा कई गुना फल। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? आई होप सो आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। पुत्रा एकादशी 2024 डेट, सावन की पुत्रा एकादशी दान करने से मिलेगा कई गुना फल। हर साल महिलाएं संतान प्राप्ति और अपने बच्चे की खुशहाली के लिए कई व्रत रखती हैं। रक्षाबंधन से पहले आने वाली एकादशी को पुत्रा एकादशी कहा जाता है। इस दिन दान पुण्य करने का बहुत महत्व बताया गया है। साथ ही इस व्रत को रखने से घर में खुशहाली आती है। सावन माह के शुक्ल पक्ष में भी एक पुत्रा एकादशी मनाई जाती है। व्रत रखने के साथ साथ दान पुण्य और कुछ उपाय भी करना चाहिए। इस व्रत के पुण्य से निसंतान दाम्पत्य को पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है। पुत्रा एकादशी व्रत 2024। पुत्रा एकादशी का व्रत साल में दो बार रखा जाता है। इनमें से एक सावन के महीने में और दूसरा पौष के महीने में मनाया जाता है। वैदिक कैलेंडर के अनुसार एकादशी शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष के ग्यारहवें दिन मनाई जाती है। इस समय सावन का महीना चल रहा है, ऐसे में अब सावन पुत्रा एकादशी का व्रत रखा जाएगा। ये भगवान विष्णु की पूजा के लिए समर्पित है। इस दिन भक्त भगवान विष्णु की पूजा पाठ करते हैं और व्रत आदि रखते हैं। इस दिन व्रत रखने के साथ साथ दान पुण्य और कुछ उपाय भी करना चाहिए। पुत्रा एकादशी 2024 तिथि पंचांग के अनुसार सावन माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि 15 अगस्त को सुबह दस बजकर छब्बीस मिनट पर शुरू होगी। वहीं इसका समापन 16 अगस्त को सुबह नौ बजकर उनचालीस मिनट पर होगा। इस तरह सावन पुत्रा एकादशी का व्रत उदया तिथि के अनुसार 16 अगस्त को रखा जाएगा। पुत्रा एकादशी पर करें इन चीज़ों का दान। अन्न। पुत्रा एकादशी के दिन अन्न दान करने से व्यक्ति के जीवन में आने वाली सभी परेशानियां दूर हो जाती है, साथ ही सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। ज्योतिष शास्त्र में हल्दी को शुभ और पवित्र माना गया है। हल्दी को समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। सावन पुत्रा एकादशी के दिन हल्दी का दान किया जाए तो व्यक्ति को ग्रह दोष से मुक्ति मिलता है। तुलसी का पौधा। सावन पुत्रा एकादशी के दिन तुलसी का पौधा दान करना बहुत शुभ होता है। ऐसा करने से आर्थिक लाभ, साथ ही आपको जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। वस्त्र। पुत्रा एकादशी के दिन वस्त्रों का दान भी किया जाता है। इस दिन वस्त्र दान करने से व्यक्ति को शुभ फल की प्राप्ति होती है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये पुत्रा एकादशी व्रत वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching.